लेकिन सबसे पहले शुबात करते हैं बुलिटिन की इस वक्ती बड़ी खबर के साथ और खबर बिहार से जहां पर खगडिया में जबरदस बवाल देखने को पर एक्जाम सेंचर के बाहर छात्रों ने हंगामा करना शुरू कर दिया सेंचर में एंट्री ना देने पर स्टुडेंट्स भड़ा कुठे और उन्होंने धक्का मुक्की शुरू करते हैं सोशल मीडिया पर तस्वीर वारल हो रही है ये देखिए तस्वीर आपके सामए टिवी स्क्वीन पर है बदा जा रहा है कि 12 का एक्जाम था याने की 12 वी कक्षा का एक्जाम था ट्राफिक जैम की वज़े से कई बच्चे लेट हो गए ऐसे में उन्होंने एक्जाम देने की परविशन मांग दे लेकिन जब उन्हें अंदर नहीं घुसने जिया गया तो आनंभानम में बच्चों ने प्रोक्रस्ट करना शुरू कर दिया हैरानी इस बात की थी कि बच्चों को रोकने के लिए पुलिस कर्मी ने गन लोड कर दी इसके बाद भी बच्चे नहीं रुखें और फिर धक्का देकर वो कैसे अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं ये देखे तस्विरे तो अब आपको तस्विरे दिखाने की कोशिश करते हैं जब पुलिस कर्मी गन लोड कर रहा था एक्जाम संटर पर हंगामे की वो पहली तस्विर आप पहले देख लीजे यहां पर चात्र कैसे हंगामा करें सबके हाथ में आप देखे पर्चे हैं ये कमोबेश अपना रोल नंबर लेकर वहां पर पहुंचे है और ये जाहिर बात है कि इनके भविश्य की बात है आप सोचिए कि जब बड़े-बड़े अपराधियों को पकड़ना होता है तो ये पुलिस कर्मी कितनी जल्दी गन लोड कर पाते हैं विहार के अंदर वो आपने तस्विरे देखें अब यहां पर देखें चुकि बच्चे हैं यहां पर यह देखें यह साब यहां पर गन कैसे कर रहे हैं आप यह देखने वाली बाते लेकिन सवाल इस बात को लेकर रहे कि बच्चे तो मांन नहीं रहे और इस साब ने तो गन लोड कर दी तो गन लोड करने के बद कर यह बच्चों पर चला भी देते क्या बंदो फिलाल इस मामले को लेकर क्या कदम आगे उठाया जाता है ये देखने वाली बात है लेकिन ये बिहार के खगड़िया के तस्वीर जहां पर 12 की एक्जाम में बच्चे लेट पहुँचे और परिफशा ना देने पर हंगामा शुरू हो किया